Hello दोस्तों, आज के इस ट्यूटोरियल में हम लोग HTML tag क्या होता है, putting character within angle brackets create a tag। जैसे यहाँ पर आपको दो एंगल ब्रैकेट्स दी हुई है, ठीक है। यहाँ पे ओपनिंग एंगल ब्रैकेट है, यहाँ पर क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट है। उसमें उसने पुटिंग करैक्टर मीन्स कुछ करैक्टर्स दिए हैं, जैसे यहाँ पे P लिखा हुआ है, ठीक है। कोई ना कोई करैक्टर आपको दे दिया है जो क्या है, जिसके लेफ्ट साइड पे ओपनिंग एंगल ब्रैकेट है और राइट साइड पे क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट है। इस पूरे के पूरे को tag बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। एक tag बन चुका है, इस tag को बोलते हैं opening tag. To create a tag, HTML gives certain character special meaning. Certain characters special meaning mean जो P लिखा है उसका एक मीनिंग है जो हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करेंगे। अभी आपको इसमें ध्यान नहीं देना है, सिंपली आपको ये समझना है कि tag क्या होता है, ठीक है। Putting character within angle brackets create a tag. जो एंगल ब्रैकेट्स में कोई ना कोई करैक्टर आपने लिख दिया है उसका कोई मीनिंग होगा, ठीक है। सर्टेन करैक्टर स्पेशल मीनिंग, कोई मीनिंग होगा, उस पूरे के पूरे को बोलते हैं tag. इसको बोलते हैं ओपनिंग tag, इसको बोलते हैं क्लोजिंग tag. जो ओपनिंग tag होता है उसके ओपनिंग एंगल ब्रैकेट के बाद जब हम लोग फॉरवर्ड स्लैश लगा देते हैं तो उसको क्लोजिंग tag बोलते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया है, यहाँ पर मैंने P लिखा है एंगल ब्रैकेट्स के बीच, इसको बोलते हैं ओपनिंग tag, ठीक है। इस tag का मीनिंग अलग है और इस tag का मीनिंग अलग है। यहाँ पर मैंने ओपनिंग tag है, इस यहाँ पे है क्लोजिंग tag, ठीक है। इसमें मैंने कुछ ना कुछ कंटेंट लिखा हुआ है, इसको कंटेंट बोलते हैं दोस्तों, जो भी tag के दरमियान लिखा जाता है, ठीक है।
यहाँ पर टैग्स दो तरह के होते हैं दोस्तों, ठीक है, जो मैंने पहले भी आपको बता चुका हूँ, ओपनिंग टैग्स और क्लोजिंग tag, ठीक है। There are two tags. First tag is known as start tag, starting tag और ओपनिंग tag, ठीक है। जो फर्स्ट वाला tag होता है, दो तरह के tag हैं, फर्स्ट वाले tag को स्टार्ट tag बोलते हैं या ओपनिंग tag बोलते हैं, ठीक है। दूसरे tag को and the second tag is known as end tag, दूसरे tag को एंड tag बोलते हैं या उसको क्लोजिंग tag भी कह देते हैं। There and tag और closing tag always match with start tag. देखिए इस लाइन को आपको समझना होगा क्या लिखा है। The end tag, their end और closing tag always match with start tag, start और ओपनिंग tag. इसका मीनिंग है जैसे मैंने यहाँ पर ओपनिंग tag लिखा है, यहाँ पर स्टार्ट एंडिंग tag लिखा है। जो एंडिंग tag है, एंड वाला tag है, वो स्टार्टिंग tag से मैच करेगा। मैच कैसे कर रहे हैं, यहाँ पर देखिए ओपनिंग एंगल ब्रैकेट, उसके अंदर मैंने लिखा है पी, उसके बाद क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट, यहाँ पर मैंने सेम लिखा है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर मैंने इसके अंदर एक फॉरवर्ड स्लैश ऐड किया है, ठीक है, तभी ये एंड tag बन चुका है, ठीक है। नेक्स्ट लाइन में मैंने यही क्लियर कराया, तो यहाँ पर रीड करता हूँ दोबारा में। There and और closing tag always match with start और एंड tag. जो क्लोजिंग tag और एंड tag है वो फर्स्ट tag से, स्टार्ट tag से मैच होगा, except that it is that is has an extra forward slash, ये एक्स्ट्रा फॉरवर्ड स्लैश है after the opening angle bracket. Opening angle bracket के बाद आपको एक फॉरवर्ड स्लैश लगा देनी है जिससे वो एंड tag बन जाएगा, ठीक है। लगता क्लियर होगा आपको।